नमस्कार दोस्तों आप सभी का आमारी यूटूब चैनल में स्वागत है वेलकम टू दिस लेशन तो इस वीडियो के अंदर हम देखने वाले स्टेरोइड्स, कार्डियक ग्लाइकोसाइड्स, ट्रैटेफिनोइड्स इसके उपर कई बार एक्जाम में कोशन पूछे जाता है तो इसे 100% आप करके जायेगा एक्जाम को जाते वक्त तो सब्जेट कौन सा हमारे पास फार्माकोगनोसी सेकंड जो के भी फार्मसी फिप्स टॉपिक है बहुत बहुत इंपोर्टन टॉपिक है तो चलो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरू सब्सक्राइब करना विकोज हम जब भी वीडियो अपलोड करेंगे तो इसकी नोटिफिकेशन स्टेरोड क्या होता हैसा इंट्रोड़क्षन बेख लेते चलोव स्टेरोड इन और्गेनिक कंपाउंड यहां पर दीख लेज़े हैं राइट साइड को यहां पर उसके चार स्ट्रक्चर दियें ए डीए बी सीडी यहांfa को दीकरा होगा यहां ragga आड़े दिया गया है यह स्टिराइडतफ is गोर स्ट्रक्टर इस कंपोजड पपट तो आट्म सब्सक्राइब्स तो इसके अंदर कितने कर्बस ाक्रसेंट होते हैं17 कर्बसाइबब्स होते हैं carbon कंसे abc उर लास्ट का कितने कारवन का है 1234 ओके आपको समझ में आ रहा है कितने देख लिजे वहां पर 1234 समझ में आया तो देख लिजे वहां पर बहुत ही इंफोर्टनटपिक है बहुत तो यहां पर क्या कहता है फ्रेंट्स एपॉइंट जो हमारे ए बी सीडी है तो वह कैसे साइक्लोहेक्जेन है और लास्ट का हमारे जो डिये वह कौन सा है साइक्लोपेंटेन आपको पता है मिथेन, इतेन, प्रोपेन, ब्यूटेन, पेंटेन, मतलब 5 कार्बन रिंग मेंबर्ड तो यह होगा स्टेरोइड के बारे में फ्रेंट्स इस इनोट से आप इसलि बना सकते हो उसके कुछ टेविंट कौन-कौन से फर्सट देखेंगे हम कर्डियक ग्लाइक और फ्रेंट्स वह था क्या है ओ देख लें हेटी चलो फर्स्ट आपल ग्लाइकरइक तो प्रेंट्स कैसा होटा प्रेंट्स six-membered lactone ring इसके अंदर प्रजेंट होती है five-membered और six-membered lactone ring यहां पर प्रजेंट होती है और two classes exist in nature इसके दो classes होते हैं cardiac glycoside के friends कौन-कौन से होते हैं फर्स्ट आमारे पास देख लिए जो कौन सा है cardinolide and second आमारे पास है bipadenolide इसका structure नीचे दिया गया cardinolide और bipadenolide those contain five-membered lactone ring are called cardinolide जो ring five-membered जो ring five-membered के होती है उससे क्या कहते है five-membered lactone के होती है उससे क्या कहते है cardinolide और six-membered lactone ring को क्या कहते है bipadenolide okay five-membered कोंसे है cardinolide यह देख लिए जो है five-membered ring और यह six-membered okay cardiac glycoside के अंदर सिर्फ आपको यह दो नाम याद रखने friends cardinolide और bipadenolide यह five-membered होती है और six-membered होती है okay अगर आप structure निकालती हो तो आपको बहुत आच्छे मार्क मिल सकते नहीं निकालोगे तो भी कुछ नहीं होगा तो चलो next topic देख लेते triter phinoids okay triter phinoids triter phinoids क्या होता है friends देख लेते चलो triter phinoids generally obtained by the biogenesis from six isoprene units तो यह आपको कहा से मिलता है six isoprene unit से आपको triter phinoids मिलता है okay they are found to share commonly the acylic precursor carbon 13 बाद में देख लेते उसका second point the triter phinoids में भी categorized into two major group जो triter phinoids से friends वो दो major group में उसको classify कर दियेगा namely first concern हमारे पास the tetracyclic and pentacyclic compounds okay first concern tetracyclic और pentacyclic compounds the formed one of the steroidal types of c17 carbon atoms present in the skeleton while the while the later on the triter phinoids type with c13 carbon atoms as show below तो इसके कुछ structure यहाँ पर दिया गया carbon 70 और carbon 30 के sorry 27 और 30 के देख लिजिए यहाँ पर steroidal tartiphinoids और pentacyclic tartiphinoids तो इसके structure यहाँ पर दिये गये friends carbon 70 और carbon 30 sorry carbon 27 और carbon 30 देख लिजिए इसके structure बहुत ही important है friends I hope friends आप सब को वीडियो पसंद आया होगा अगर वीडियो के अंदर कोई doubt यह प्रब्म दो हमें comment section में जरूब आता ना तो में ते नेक्स्ट टुडियो में नेक्स्ट इंट्रेशन टॉपी के साथ फिलाल इस टुडियो के अंदर इतना है thank you so much